बूर्णिंग गाईज तो सरदी आ गए है तो अब वक्त है कुछ नहीं ट्राय करने का और गर्मा गर्म कुछ पीने का मैं चाहिए कि मैं इसा अल्टरनेटिव गूंता जाता हूं तो मेरा जो बेस्ट अल्टरनेटिव जो है वो है होट चॉकलेट तो आज मैं उसको बना की दिखाऊंगा और नाश्रल इंग्रेट रहेंगे और हम लोग थोड़ा स्यूटने राट करेंगे टेस्ट के लिए जिसस बहुत स्पेशल रीजन है क्योंकि इसमें यह 100% प्योर है और इसमें अश्वगंदा भी है इसमें कोई आट्रिफेशल फ्लेवर नहीं मिलाए गया है तो मैं हमेशे नैश्रल की तरफ चाहता हूं तो मैंने इसको प्रफर किया तो मैं बना अपने किचन की ओर कि इसको प्र आने वाला है नहीं पर तब भी तब एक बार मैं आपको बता देता हूं और टेस्ट चैलेंज मैं हरत करूंगा तो देखते इसका टेस्ट कैसा है बस मुझे तो पते ही कैसा आएगा बस आप लोग को दिखाऊंगा कैसा आएगा तो आपने चाहिए क्या क्या चाहिए अपन हम लोग अपना फिटनेस का ध्यान देना है और अपना और एक का हॉट चॉकलेट जिसमें अर्षबंदा मिक्स है तो यह आपका बड़ा अच्छा कॉम्ब्लेशन है एसकी आप प्योटी देखू तो फर्स्टेप है हम लोग को दूद को थोड़ा सा गरम करना है फिर उसके बना रहा हों तो पांच करनारे बना रहा है और रिक को आप छोप Πलाए टाल देना हैिप मिक्सतिक देंगे काविम्स nahके प्रोंफव स्याकाल जयुत क्या है को ट्रिंकि खोंदान के प्र्वोश्मjungर्ट जाना हम लोग कली बहुत इंपोर्डर्ट है इसमें कहा रहता है अपने stress कम होता है stress and anxiety reduce होती है और quality of sleep improve होती है चीक है आज कल की बच्चे से लेकर बूड़े तक की यही problem है कि बचारा बंदा सो नहीं पाता तो इससे quality of sleep improve होती है और यह आपको अंदर से strong मराता है सबसे पहली बात तो यह मैं हर चीज़ बहीं बताऊंगा जो आपके आपके लिए benefit हो ठीक है जो आपके मुह के लिए नहीं जो आपके health के लिए benefit हो इसको स्वाथ तो हम लोग देखे यह एक जल्दी यह प्रेपेर हो गया बस में मिलाना क्या बाकि है चाय तो हनी चाय तो जैगरी मैं इसमें artificial sweetener डाल reversed v特 बादी डाल्दी वह अपना चोकले टीज़ और बताय का साय तो सब सबसेर ले स्मुल करने तुमको घ्रै एक तो ज्ती गर पोढ़ी स्मेल ना श्कुझाए थियं सामुद् fils pubis Rexdes 프로 एक डियां चाया व्यां था कुआ है इसको मैंने डिस्काउंड पे लिया तो तुम लोग भी डिस्काउंड लेना ट्रिंक और एक ट्वेंटी से है सो आज की वीडियो थी कि मैं आपसे बादा करने आओ कि अब मैं रेगुलर रहूंगा तो यह मैंने सुचा कि बना जेता हुए